हेलो फ्रेंड, ये है bike में लगने वाली disc brake master cylinder की major kit. फ्रेंड, इसे कैसे फिटिंग किया जाता है मैं आपको फिटिंग करके दिखाने वाला हूँ। इसके अंदर friend piston, spring, lock, pressure pin जैसे चार पार्ट्स आते हैं। फ्रेंड, इसे कब बदलने की ज़रूरत पड़ती है? तो फ्रेंड, इसमें जब भी पिस्टन की ऊपर की रबर की जो रिंग आती है वो रिंग घिस जाने की वजह से जब भी हम ब्रेक लगाते हैं तो उसके अंदर का जो ऑयल प्रेशर है वो लीक होने लगता है और ब्रेक लगने में दिक्कत होती है। जो ब्रेक लेवर है वो लूज हो जाता है। तो फ्रेंड, जब भी ऐसा होता है हम ये किट बदलते हैं तो प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता है। जो ये पिस्टन है उसके ऊपर स्प्रिंग का छोटा हिस्सा फिट करना है, बाद में रबर के ऊपर ऑयल लगाना है ताकि वो फिटिंग में रबर के ऊपर क्रैचेस भी ना हो और फिटिंग में आसानी भी रहे। अब इसे सिलेंडर के अंदर स्प्रिंग के साइड से फिट करना है। आप इस तरह घुमा के फिट करें ताकि जो रबर है वो उसकी पोजीशन में फिट हो सके। सिलेंडर के अंदर दो राउंड शेप गैप दी गई है। दूसरे वाले में वाइसर का लॉक फिट करना है, जिसे फिट करने से पिस्टन बाहर नहीं आएगा, अपनी पोजीशन में रहेगा। तो मैं इसे फिट कर लेता हूँ। तब तक फ्रेंड आप मेरे मोटिवेशन के लिए एक लाइक कर दीजिए। आप इसे देखें, ये यहाँ पर फिट हो चुका है। और जो पहला राउंड शेप है उसके अंदर रबर और जो बुलेट जैसी पिन होती है जो ब्रेक लेवर के साथ टचिंग में रहती है, वो प्रेशर करती है। जब हम ब्रेक लेवर दबाते हैं तो उसके थ्रू पिस्टन को अंदर की ओर पुश करती है, उसको फिटिंग करना है। तो वो आपको मेरी तरह से यहाँ पे जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ आप फिट कर सकते हैं। अब फ्रेंड, इसका जो ब्रेक लेवर है उसको उसके प्रॉपर बोल्ट से ही फिट करना है ताकि उसके अंदर की जो सरफेस है वो कंप्लीट रहे। फ्रेंड, मैं ऐसे वीडियो लाते रहता हूँ। आप इसके बारे में ज़्यादा जानना चाहते हो, कैलिपर के बारे में, वायरिंग के बारे में, तो मेरे channel को विजिट करें और वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। तो फ्रेंड, ये मास्टर सिलेंडर असेंबली यूज करने के लिए तैयार है। ऑयल डाल के हम इसको फिट कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। Thank you for watching.